अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम करने जा रहे हैं शुरू एक नया टॉपिक जिसका नाम है Types of story. और हम देखते हैं कि हमारे पास दो टाइप्स की stories हैं, एक इमेजिनरी stories हैं और फिक्शनल stories हैं, और दूसरी stories हमारी रियल वर्ल्ड की stories हैं जिसके अंदर फैक्ट्स हैं, जिसके अंदर कोई इमेजिनेशन मौजूद नहीं है। तो जब हमारे पास है stories of the imaginary world, उसके अंदर सबसे पहले आती है फेरी टेल्स, जो कि आप सब ने पढ़ी होगी और आप सब ने अगर नहीं भी पढ़ी तो देखी ज़रूर होगी। और हमें फेरी टेल्स जो हैं कार्टून्स में, एनिमेटेड मूवीज़ में हर जगह नज़र आती हैं। सो, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि फेरी टेल्स होती क्या हैं। फेरी टेल्स जो हैं इमेजिनरी stories होती हैं और डेफिनेटली इसके अंदर डिफरेंट किस्म की वैरायटी ऑफ करेक्टर्स इस्तेमाल किए जाते हैं। मीडिया इस्तेमाल किया जा सकता है, वो कलरफुल हो सकती हैं, वो फैंसीफुल हो सकती हैं, उसमें ढेर सारी इलस्ट्रेशंस हो सकती हैं, वाटर कलर में हो सकती हैं, फ़ोटोग्राफ्स में हो सकती हैं, डिजिटल प्रिंट में हो सकती हैं। बुनियादी तौर पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है फेरी टेल का वो है कि there should be a magic and a fantastical setting. जो भी आपके एलिमेंट्स होते हैं किसी भी स्टोरी के, वो सब के सब के अंदर मैजिक और कुछ आ, ऐसी चीज़ें ज़रूर शामिल होती हैं जो कि रियल लाइफ से रिलेटेड नहीं होती। Most of the time fairy tales की ending is always been a happy ending. और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये आती है कि ये एक इंपॉर्टेंट स्टोरी होती है, अच्छी कहानी होती है और जो बहुत छोटी होती है और जल्दी ख़त्म हो जाती है। स्टोरी um, एलिमेंट्स क्या हैं और उसके जो करेक्टर्स हैं, करेक्टरिस्टिक क्या हैं किसी भी फेरी टेल के। तो आपके जितने भी स्टोरी के एलिमेंट्स होते हैं, करेक्टर्स है, प्लॉट है, सेटिंग है, थीम है, स्टाइल है, टोन है, उसको हम देखेंगे कि how fairy tale is actually different than the other. सबसे इंपॉर्टेंट प्लॉट के अंदर आता है कि ज़रूर फेरी टेल्स के अंदर कोई ना कोई एक्शन मौजूद होता है, कोई ना कोई टास्क मौजूद होता है, कोई ना कोई बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी चल रही होती है और उसके अंदर एक सस्पेंस होता है कि ये एक्टिविटी या ये टास्क कैसे ख़त्म होगा और ये एक्शन कैसे जाके एंड अप होगा। करेक्टर के अंदर कॉन्फ्लिक्ट और प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो मौजूद होती हैं, वो यूनिवर्सल होती हैं तमाम फेरी टेल्स में, और उनमें से कुछ ऐसी कंट्रोवर्सीज होती हैं जो शायद हम अपनी एक्चुअल लाइफ से भी रिलेट कर सकें। और हमेशा फेरी टेल्स का जो एंड है, it is always happy ending. Now let's check it out कि करेक्टराइजेशन जो है फेरी टेल की वो कैसे डिफरेंट हो सकती है। Characters and object can have special power, और हमेशा फेरी टेल में स्पेशल पावर क्या होती है, it's a magic. सो क्या किसी न किसी किस्म का मैजिकल ऑब्जेक्ट मौजूद होता है, स्पेल्स होती हैं, या कोई उनके साथ मैजिकल फिगर्स होती हैं जैसे कि मैजिकल गॉड मदर्स वगैरह या विचेस वगैरह जो हैं हमें फेरी टेल्स में नज़र आती हैं। और एनिमल्स जो हैं बुनियादी तौर पे फेरी टेल्स में हमें ऐसे नज़र आते हैं जैसे कि वो इंसान हो, जिनको हम कहते हैं एंथ्रोमॉर्फिज्म। सो इस किस्म के भी कैरेक्टर्स जो हैं वो हमें नज़र आते हैं। सेटिंग फेरी टेल की कैसे डिफरेंट है बाकी जॉनराज ऑफ लिटरेचर से। फेरी टेल जो बुनियादी तौर पे एक इमेजिनरी और एक अलग किस्म की दुनिया और यूनिवर्स में एग्जिस्ट करती है, और बुनियादी तौर पे इसमें कोई टाइम नहीं होता, एनी टाइम और नो टाइम। हमें ये नहीं पता होता ये किस ज़माने की है, किस वक्त की है, because it is not about the time. Fantasy time होता है जो कि हमेशा शुरू होता है वंस अपॉन अ टाइम के साथ, और जिसके अंदर तमाम लोग एट द एंड एक दूसरे के साथ रह रहे होते हैं और खुश खुश रह रहे होते हैं। जो भी जगह होती है, जो भी टाइम होता है, प्लेस होता है, अब वो इतनी दूर का बताया जाता है कि आज से बहुत ज़माने सालों की पहले की बात है। सो एक्चुअली जो उसकी सेटिंग है, it is fictitious, it is actually not related to this world and not related to the reality of the universe. अब प्लॉट कैसा होता है, रिपीटिंग पैटर्न्स हमें नज़र आते हैं फेरी टेल में, और हमें इंटरेस्टिंग किस्म के ट्विस्ट और डेवलपमेंट भी नज़र आती है फेरी टेल में। फेरी टेल के अंदर जो है कोई भी रियलिस्टिक सिचुएशन हमें देखने में नहीं मिलती। उसके अलावा आपकी सिंपलिस्टिक एक्शन होते हैं, सिंपल पैटर्न होते हैं, वंस अपॉन अ टाइम से शुरू होता है। कॉन्फ्लिक्ट जो है बग़ैर किसी मोस्टली झगड़े के ख़त्म हो जाते हैं या इस तरीके से ख़त्म हो जाते हैं जहाँ मेन मैसेज है human kindness. So that's how fairy tales are actually different than the other genres.